SSC Steno 2022 के कैंडिडेट्स, अब आगे क्या होगा, अभी तो स्किल आपका हो रहा है, ठीक है, 15 और 16, इसके बाद क्या प्रोसीजर होगा शॉर्ट में समझा देता हूँ कि इसके बाद क्या होगा कि आपका स्किल का रिजल्ट आएगा, जिसके बाद आपको Post Preference आपको भरवाया जाएगा। अब Post Preference आपका इंपॉर्टेंट है, तो उसके पहले मैं क्या करूँगा कि अभी मैंने ऑलरेडी I T I वगैरह लगाई है, तो इसके पहले मैं आपको बता दूंगा कि किस किस तरीके से आपको Post Preference आपको बढ़ना है। तो अगर आप इंडिविजुअल भी पूछना चाहते हो तो आप इंस्टाग्राम पर sarkarinaukrivalebaba टाइप करोगे, आप अपने मार्क्स के अकॉर्डिंग जो आप कहोगे उसी हिसाब से मैं आपको Post Preference जो है वो मैं आपको बता दूंगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये कि अभी आपको पूछने की ज़रूरत नहीं है, आपका जैसे ही आपके स्किल का रिजल्ट आएगा उस टाइम पे आप पूछोगे तो मैं बता दूंगा। मैं अभी से इसी वजह से बता दे रहा हूँ कि हर पर्टिकुलर स्टूडेंट के पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच जाए, क्योंकि कई बार Post Preference में आप भरने में गलती कर देते हो। और जितने भी सिलेक्टेड एस्पिरेंट हैं जो इस बार एग्जाम दे रहे हैं, आपके पास अभी भी मौका है अगर आप स्किल देने जा रहे हो, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कुछ स्टूडेंट ये सोचते हैं कि यार मैं एग्ज़ाम देने जा रहा हूँ और हो सकता है कि मुझे वो पोस्ट ना मिले, ठीक है, तो आप स्किल देने जा रहे हो तो उसके बाद आपके पास चांस रहेगा कि अगर आप Post Preference आप नहीं भी भरते हो तो कहीं ना कहीं आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको लग रहा है स्किल में अगर आप पास हो रहे हो, उसके बाद देखो भाई इतने बच्चे पास हो रहे हैं, अगर आपका जो पोस्ट मन चाहिए, जो पोस्ट अगर आपको वो मिल पा रही है तो आप Post Preference भरो, नहीं मिल पा रही है तो मत भरो। नहीं भरोगे तो फिर क्या होगा कि आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। और आप चाहो तो एक लेटर भी उस टाइम लिख के भेज सकते हो कि सर ऐसा ऐसा है और मैं, मेरा जो सिलेक्शन है वो कहीं ना कहीं आप उसको कैंसिल कर दीजिए, ठीक है। तो ये बाकी अदर स्टूडेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा कि कम से कम उनको एक पोस्ट मिल तो जाएगी, क्योंकि हर किसी के लिए एक जॉब, कोई भी आपका हो, कहीं दूर हो या पास हो, जॉब हर किसी के लिए इम्पोर्टेंट रहती है, ठीक है। तो ये चीज़ आप सभी दिमाग में रखें। बाकी, आ, Post Preference के बाद फिर जो है वो आपका फाइनल, आ, जो रिजल्ट है वो आपका डिक्लेयर किया जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से कुछ प्रोसीजर आपका रहने वाला है, ओके।